तो नमस्कार दोस्तों, आइए स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel GNV study center में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग के लिए MENSURATION क्षेत्रमिति का जो भी बेसिक फार्मूला है और उसके इमेज से जो भी रिलेटेड सवाल एग्जाम में आता है, रेलवे हो, एसएससी हो, जीडी हो या एनटीपीसी जो भी है, उन सब में जो आता है उन सबको आप लोग के सामने एकत्रित किए हैं और बताएंगे इसके बारे में। आप लोग को सिर्फ वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। देखिए MENSURATION जो है क्षेत्रमिति, इसको हम लोग दो भागों में पढ़ेंगे। पहला भाग में पढ़ेंगे हम लोग टू डी के बारे में और उसके बाद थ्री डी के बारे में। तो टू डी में क्या क्या है उसको देखेंगे और थ्री डी में क्या क्या है उसको देख लिया जाएगा और टू डी में क्या क्या है उसको देख लिया जाएगा। तो सबसे पहले आइए जानते हैं, पहले टू डी के बारे में देखते हैं कि टू डी में क्या क्या पढ़ना है, उसके बाद थ्री डी की ओर चलेंगे और बढ़ेंगे। तो इसमें है पहले देखिए आयत है। तो आयत के बारे में थोड़ा सा आप लोग पहले जान लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। देखिए ये आयत हैं, क्या है? आयत हैं। आयत में ये जो आमने सामने की जो दो भुजा हैं ये बराबर होनी चाहिए और इसके जो आमने सामने जो दो भुजा हैं ये बराबर होनी चाहिए। और इसका जो प्रत्येक कोण होता है वो हमेशा आपको ध्यान में रखना है 90 डिग्री का होता है। शायद ये आप लोग जानते भी होंगे, लेकिन हम करा दे रहे हैं कि इसके आगे भी और बहुत क्वेश्चन बनेगा और आएगा। तो पहले बेसिक से स्टार्ट किया जाएगा और बेसिक से समझ लिया जाएगा तब आसानी से समझिएगा। प्रत्येक कोण कितना का होता है? 90 डिग्री का होता है। अब चलिए अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो आयत के क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। परिमाप की बात की जाए तो आयत का परिमाप होता है, आप लोग जानते भी होंगे कि दो गुणे कोष्ठ में लंबाई जोड़ चौड़ाई, क्या होता है? दो गुणे कोष्ठ में लंबाई, ये परिमाप है, परिमाप, और ये, और ये क्षेत्रफल है, एल है ये और ये बी है, कोई दिक्कत नहीं। आयत के क्षेत्रफल हो गया लंबाई गुणे चौड़ाई, परिमाप हो गया दो गुणे लंबाई कोष्ठ में और जोड़ चौड़ाई। अब आइए इससे क्वेश्चन जो बनेगा तो वो हम आगे रखेंगे, अभी बताएंगे, लेकिन ये पार्ट वन के वीडियो में पहले इस सब के बारे में परिचय आप लोग को करा दे रहे हैं। अब हैं त्रिभुज हैं, तो त्रिभुज जो हैं ये समकोण त्रिभुज हैं। क्या है? त्रिभुज तो कई प्रकार के होता है, लेकिन ये त्रिभुज हैं। समकोण त्रिभुज के अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो इसके क्षेत्रफल क्या होता है थोड़ा सा पहले देख लीजिए। एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, क्षेत्रफल क्या होता है समकोण त्रिभुज का, तो एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। अब आइए थोड़ा सा पहले अब वृत्त की ओर देख लेते हैं। वृत्त के क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो वृत्त के क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर। परिधि की बात की जाए तो टू पाई आर होता है। अंदर इसका जो केंद्र के केंद्र से जो परिधि पर जो लाइन जाती है उसको त्रिज्या कहते हैं। अब थोड़ा सा इससे जो क्वेश्चन बनेगा उन सब क्वेश्चन को कराएंगे और आगे के वीडियो में, लेकिन अभी थोड़ा सा बेसिक जो चीज़ है इसको समझ लिया जाए। अगर परिमाप की बात की जाए, परिधि तो टू पाई आर होता है इसका वृत्त का। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, वर्ग हैं तो वर्ग का क्षेत्रफल की बात की जाए तो भुजा स्क्वायर होता है। मान लीजिए जे वर्ग वर्ग में ये चारों भुजा क्या होती हैं, बराबर होती हैं। चारों भुजा अगर ए हैं तो क्षेत्रफल ए स्क्वायर हो जाएगा। परिमाप की बात की जाए, परिमाप तो चार गुणे भुजा होता है वर्ग का, क्या होता है, चार गुणे भुजा। अगर विकर्ण की बात की जाए तो वर्ग के विकर्ण, विकर्ण आपसे पूछ दे तो विकर्ण बराबर क्या होता है, रूट दो गुणे भुजा होता है, रूट दो गुणे भुजा। इससे क्वेश्चन आता है दोस्तों, जो भी क्वेश्चन है अभी आरआरबी जो ग्रुप डी के एग्जाम होने वाला है उसमें भी इससे वैसे क्वेश्चन आएगा, आप लोग टेस्ट सीरीज उठा करके देख लीजिए, उसके बाद बोलिएगा। चलिए ये देखते हैं, ये विकर्ण जो है दो बराबर भाग में इसको बांट रहा है, तो अगर एक भाग का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा और डबल कर लीजिएगा तो आपका क्षेत्रफल पूरा वर्ग आ जाएगा, या इसका क्षेत्रफल वर्ग स्क्वायर कर लीजिए, सीधा ए स्क्वायर कर लीजिएगा, आपका क्षेत्रफल आ जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं, समांतर चतुर्भुज की अगर बात की जाए तो इसका क्षेत्रफल आधार गुण ऊंचाई होता है। देखिए अगर ये भुजा समांतर चतुर्भुज आमने सामने की भुजा बराबर होनी चाहिए, ये भुजा ये भी भुजा बराबर है। आयत की अगर बात की जाए तो आयत, वर्ग और ये समांतर चतुर्भुज सब समांतर चतुर्भुज के श्रेणी में आ सकता है। आयत भी एक समांतर चतुर्भुज है, आमने सामने की भुजा क्या है, बराबर होती है। वर्ग की भी बात की जाए तो आमने सामने की भुजा बराबर हो रही है। देखिए, और समांतर चतुर्भुज में प्रत्येक कोण ये जरूरी नहीं है कि एक ही इतना होना चाहिए। अगर ये साठ डिग्री का है या अस्सी डिग्री का है या सौ डिग्री का है तो इसके सामने का कोण उतना ही होगा। अगर ये सौ डिग्री का होगा तो ये भी सौ डिग्री, अगर ये साठ डिग्री का होगा तो ये साठ, माने आमने सामने की जो कोण है वो बराबर होगा। अब आइए देखते हैं, इससे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में तो सबको कराएंगे। थोड़ा सा पहले आप लोग इसके बारे में देख लीजिए और इसका जो फॉर्मूला होता है उसको आप लोग नोट करते चलिए, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब आइए बढ़ते हैं समान सम चतुर्भुज का। तो सम चतुर्भुज देखिए, सम चतुर्भुज चार भुजा बराबर होती हैं, लेकिन अगर वर्ग हैं, एक वर्ग है, थोड़ा सा इधर देख लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ पर सम चतुर्भुज में प्रत्येक भुजा क्या होती है, बराबर होती है, लेकिन हो सकता है कि आपके मन में एक बात ये फील हो कि सर सम चतुर्भुज वर्ग भी तो हैं, तो हाँ सम चतुर्भुज वर्ग को कह सकते हैं, लेकिन देखिए इसमें डिफरेंस क्या है। अगर सम चतुर्भुज की बात की जाए दोस्तों तो वर्ग मान लीजिए, थोड़ा सा यहाँ पर पहले देखिए, मान लीजिए कि ये कोई वर्ग है, क्या है, यहाँ कोई वर्ग है, एक वर्ग है आपका। और इसी को ऐसे बना दिया जाए, थोड़ा सा इस भुजा को उधर, इस कोण को पकड़कर इसे बना दिया जाए तो देखिए चारों भुजा तो सेम है, बराबर है, लेकिन कोण की बात की जाए तो कोण में डिफरेंस आ गया, इसके बराबर ये नहीं है, तो कुछ ना कुछ डिफरेंस हैं, तो कोण इसके जो भी हैं दोनों अलग-अलग हैं। और इससे क्वेश्चन भी बनता है तो सबको कराएंगे। पहले थोड़ा सा इसको समझ लीजिए, क्योंकि बेसिक अगर ठीक रहेगा तो आगे समझने में मदद मिलेगा दोस्तों, और कोई भी क्वेश्चन होगा तो आसानी से आप लोग समझ जाइएगा। समचतुर्भुज के अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो एक बटा दो गुणा विकर्णों का गुणनफल होता है, और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, तो डिफरेंस है। अब ये परिमाप होगा तो चार गुणा भुजा इसका भी कर लेंगे, चारों भुजा का जोड़ लेंगे, तो ये समचतुर्भुज का हो गया। अब आइए समलंब चतुर्भुज की ओर देख लेते हैं। समलंब चतुर्भुज क्या है, एक बात हमेशा नोट में कर लीजिएगा कि आयत, वर्ग और समांतर, जो ये समानांतर सम चतुर्भुज हैं, इस सबको समानांतर चतुर्भुज आप कह सकते हैं। आयत, वर्ग और समचतुर्भुज जो हैं इसको आप क्या कह सकते हैं, समानांतर चतुर्भुज कह सकते हैं दोस्तों। देखिए अब आइए बढ़ते हैं समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज की अगर बात की जाए तो इसमें क्या होता है, थोड़ा सा बात पहले समझिए। इसमें दो भुजा, दो भुजा समांतर होती हैं। अगर इस भुजा को आगे बढ़ाइएगा दोस्तों, ऐसे आगे बढ़ाइएगा और इसको भी आगे बढ़ाइएगा तो ये एक दूसरे की, एक दूसरे को कभी नहीं काट पाएगी। और दो जो भुजा हैं असमांतर, इसको अगर आगे बढ़ाइएगा इस तरह और इसको भी आगे बढ़ाइएगा ऊपर, तो आगे कुछ जा करके काट देगा। तो हमेशा याद रखना है कि समलंब चतुर्भुज में दो भुजा क्या होती हैं, समांतर होती हैं, और दो भुजा असमांतर होती हैं। इसका क्षेत्रफल होता है एक बटा दो गुणा समांतर भुजाओं का योग, यानी ए, एक भुजा ए है, एक भुजा ये ए है और एक भुजा ये बी है, तो दोनों भुजा को जोड़ लेंगे और गुणा ऊंचाई कर लेंगे। यहाँ से एक ऊंचाई दिया रहेगा तो आपका क्षेत्रफल आसानी से आप ज्ञात कर सकते हैं। इससे क्वेश्चन आता है एग्जाम में। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, समबाहु त्रिभुज को देख लिया जाए। समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज तीनों अगर भुजा दी गई, त्रिभुज का तीनों भुजा क्या हो, बराबर हो, समबाहु त्रिभुज। आइए समबाहु त्रिभुज को देख लेते हैं। समबाहु त्रिभुज में देखिए जो भी तीनों भुजाएं दी जाएगी वो क्या होगी, बराबर होगी, ए ए ए। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है कि समबाहु त्रिभुज में सभी, सम माने बराबर, बाहु माने भुजा, सब भुजा क्या हो, जिस त्रिभुज के बराबर हो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट तीन गुण चार, रूट तीन बटे चार गुण भुजा स्क्वायर होता है।
एक और इसका क्षेत्रफल होता है, अगर ऊंचाई दे दे तो ऊंचाई के स्क्वायर बटा रूट तीन होता है। देखिए, अगर समबाहु त्रिभुज की भुजा पूछा जाए आपसे, अगर क्वेश्चन में दे तो समबाहु त्रिभुज की भुजा, तो समबाहु त्रिभुज की भुजा बराबर होता होता है दो बटे रूट तीन होता है, गुणा ऊंचाई होता है। अब आइए समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पूछा जाए आपसे, ऊंचाई बराबर तो रूट तीन बटा दो गुणा भुजा होता है। अब थोड़ा सा आगे और देख लेते हैं समद्विबाहु त्रिभुज, तो समद्विबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर आपसे पूछे कि समद्विबाहु त्रिभुज की ऊंचाई, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होता है, तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर होता है एक बटा दो गुणे under root four B square minus A square होता है। इसमें जो भी भुजा रहेगा वो दिया रहेगा। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा क्या होती हैं, बराबर होती हैं। अब आइए समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल होता है ए बटे फोर गुणे under root four B square minus A square होता है दोस्तों। तो ये सब क्या है, इन सभी को टू डी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं या चाहे तो नोट भी कर सकते हैं, ऊपर से स्क्रीनशॉट ले करके और नोट भी कर सकते हैं दोस्तों। अब थोड़ा सा अब आगे देखते हैं, ये तो हो गया आयत से। अब देख लेते हैं कि थ्री डी में क्या क्या पढ़ना है, उसके बाद टू डी से क्वेश्चन को चालू करेंगे। ये पार्ट वन का वीडियो है दोस्तों, पार्ट वन का वीडियो है, उसके बाद पार्ट टू का वीडियो दिया जाएगा, सब में कराया जाएगा। इससे जो भी क्वेश्चन बनता है एकदम आसानी से ऐसा ना बताएंगे कि सारा जो भी इससे क्वेश्चन बनता है अपने से बनाइएगा और क्लियर होते चलेगा। अब चलिए थ्री डी की ओर थोड़ा सा देख लेते हैं। ये थ्री डी है तो थ्री डी में क्या क्या आता है, देखिए थ्री डी में क्या क्या आता है उसको थोड़ा सा देख लिया जाए। गोला हो गया, क्या हो गया, गोला। तो इसमें पूछेगा गोला का आयतन पूछ देगा, और यहाँ पर वृत्त से जो क्वेश्चन बनता है त्रिज्या ज्ञात करने के लिए दे देगा, या परिधि ज्ञात करने के लिए दे देगा, क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए दे दिया जाएगा। उसमें बढ़ जाता है आयतन उतन लगा देता है। शंकु है तो इसमें शंकु का यहाँ पर इमेज बना दिए हैं, गोला का बना दिए हैं, इसमें ऊंचाई ऊंचाई बढ़ जाएगा और यहाँ पर इसका आयतन भी बढ़ जाएगा, आयतन पूछ देगा। ये वर्ग वर्ग हैं, आयत हैं, त्रिभुज हैं, इस सबका आयतन कभी नहीं आपसे पूछेगा एग्जाम में। जब भी पूछेगा तो गोला का आयतन देगा, शंकु का आयतन देगा, ऊंचाई दे देगा ज्ञात करने के लिए, जो भी दे देगा तो इसमें बढ़ जाता है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब बढ़ जाता है, ऊंचाई ऊंचाई बढ़ जाएगा। अब आइए बेलन की ओर थोड़ा सा देख लेते हैं। बेलन का भी यहाँ पर हम इमेज बना दिए हैं, इस सब का फार्मूला भी बता देंगे। पहले टू डी के जो भी क्वेश्चन हैं उसको क्लियर करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब ये बेलन है, बेलन का भी यहाँ पर आप लोगों के सामने इमेज है। अर्धगोला है, अर्धगोला ये हो गया, अर्धगोला का इमेज भी बना दिए हैं। छिन्नक है तो ये छिन्नक हो गया, छिन्नक इस आकृति का होता है। इसमें भी दे देगा, कुछ ऊंचाई दे देगा, त्रिज्या दे देगा, उससे क्वेश्चन बनाएगा तो बताएंगे हम। घन हो गया, घन यहाँ पर बना दिए हैं, घनाभ हो गया, घनाभ भी बना दिए हैं। तो ये थ्री डी में पढ़ना है, इस सब के बारे में आयतन वेतन देगा निकालने के लिए तो थ्री डी में इसको देखा जाएगा। और इससे पहले जो टू डी हैं, टू डी के जो भी टू डी से क्वेश्चन आने वाले हैं और इसका जो इमेज है, फार्मूला है, सब करा दिए हैं। और इसके बाद हम कराएंगे इस सब का क्षेत्र जो भी सूत्र है, फार्मूला है और इससे क्वेश्चन बनेगा उस सबको कराएंगे। लेकिन इस पार्ट वन के वीडियो में ये सब जो फार्मूला है, इमेज है, इसको पहले आप लोग सही से समझ लीजिए और उसके बाद अब आगे पार्ट टू के वीडियो में इससे जो भी क्वेश्चन बनेगा, आयत से, त्रिभुज से, वृत्त से, वर्ग से, समांतर चतुर्भुज से, समचतुर्भुज, सबको कराएंगे दोस्तों। बस आज के वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।